जी हाँ दोस्तों, PM kisan Samman Nidhi Yojana की सातवीं किस्त को लेके लगभग 11 करोड़ किसान भाइयों का इंतजार जो है जल्द ही समाप्त होने वाला है। दोस्तों आपको बता दें सातवीं किस्त आने में क्यों हो रही है देरी, आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस वजह से जो है सातवीं किस्त जो दिसंबर के पहले सप्ताह में यानी कि 15 दिसंबर से पहले पहले आने वाली थी वो नहीं आ सकी है। किस कारण से, क्या रीजन है जिसकी वजह से किसानों को और लंबा इंतजार करना पड़ रहा है। तो दोस्तों आपको बता दें PM kisan Samman Nidhi Yojana की सातवीं किस्त का इंतजार करोड़ों किसान कर रहे हैं। हालांकि किसान आंदोलन के बीच किसानों को पीएम किसान योजना की जो ताज़ा किस्त है वो मिलने में काफ़ी देरी हो रही है, यानी कि सातवीं किस्त जो है इस साल की तीसरी किस्त मिलने में काफ़ी ज़्यादा डिले हो चुका है। ज़्यादातर किसानों के खाते में महीनों के शुरुआती यानी कि 10 से 15 दिनों में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाता था, लेकिन इस बार अभी तक जो है किस्त ट्रांसफ़र नहीं हो पाई है। PM kisan yojana का पैसा अप्रैल, अगस्त और दिसंबर में आता है, लेकिन इस बार अभी तक किसानों के खाते में PM kisan Samman Nidhi Yojana की सातवीं किस्त नहीं पहुंची है। इस साल पहली दो किस्तें पंद्रह दिन के भीतर भीतर यानी कि महीने के पंद्रह दिन पंद्रह तारीख से पहले पहले किसानों के खाते में ट्रांसफ़र कर दी गई थी, लेकिन ये किस्त जो है काफ़ी डिले हो चुकी है। आपके अकाउंट में भी अभी जो है सातवीं किस्त यानी कि दिसंबर माह की किस्त का पैसा पहुंचा है या नहीं पहुंचा है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब आप किस तरीके से अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप PM kisan Samman Nidhi Yojana का स्टेटस चेक करना चाह रहे हैं और अगर आपके अकाउंट में ये लिखा हुआ आ रहा है F T O is generated and payment confirmation is pending का मैसेज दिखाई दे रहा है, तो आप परेशान नहीं होइएगा। इसका मतलब है कि सरकार ने आपकी जानकारी जो है, आपका जो फॉर्म है उसे चेक करके उसको कन्फर्म कर दिया है। जल्द ही आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। एफटीओ का मतलब होता है फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर, यानी कि दोस्तों राज्य सरकार द्वारा लाभार्थी के आधार नंबर, बैंक खाता संख्या, आईएफएससी कोड सहित अन्य जितनी भी जानकारी होती है उसकी शुद्धता यानी कि उसकी जांच की जाती है और वो जांच करने के बाद एफटीओ लिखा हुआ आता है कि फंड ट्रांसफ़र के लिए ये अकाउंट बिल्कुल क्लियर है, रेडी है, और जैसे ही सरकार द्वारा किस्त जारी होती है तो आपके अकाउंट में पैसा आ जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें काफ़ी किसानों के अकाउंट में R F T second by state लिखा हुआ आ रहा है। इसका मतलब आपको बता दें तो इसका मतलब है कि कई बार आपको जब इस तरीके से लिखा हुआ है first, second, third, fourth, fifth, sixth लिखा हुआ दिखाई देता है तो आर एफ की फुल फॉर्म होती है रिक्वेस्ट फॉर ट्रांसफ़र, यानी कि पैसा ट्रांसफ़र के लिए सरकार ने रिक्वेस्ट की है कि राज्य सरकार द्वारा लाभार्थी का जो डाटा है वो जांच कर लिया गया है और बिल्कुल सही पाया गया है। तो इसके बाद राज्य सरकार केंद्र सरकार से अनुरोध करती है कि आप इस लाभार्थी के खाते में पैसा भेज सकते हैं, ये वाकई में इस स्कीम का हकदार है, इस स्कीम के लिए पात्र हैं। तो इस तरीके से PM kisan Samman Nidhi Yojana की दो बड़ी अपडेट आ रही है। एक तो एफटीओ लिखा हुआ आ रहा है काफ़ी किसानों के में, एक काफ़ी किसानों के में आरटीओ लिखा हुआ आ रहा है। एफटीओ का मतलब होता है फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर और आरटीओ का मतलब होता है रिक्वेस्ट फॉर ट्रांसफ़र। आरएफटी का मतलब तो दोस्तों दोनों का मतलब मैंने बता दिया है। और किस्त के बारे में आपको बता दें, किसान आंदोलन की वजह से काफ़ी कार्यालयों में जो है कार्य नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से किसानों को और इंतजार करना पड़ सकता है। हालांकि मोदी सरकार 2021 यानी कि नए वर्ष में भी किसानों को सातवीं किस्त डालकर तोहफा दे सकती है। ज़्यादातर संभावना है कि दिसंबर के अंतिम सप्ताह में यानी कि बात करें 15 दिसंबर के बाद बाद जो है किसानों के अकाउंट में पैसा आ सकता है। अगर 15 दिसंबर में पैसा नहीं आता है तो 2021 यानी कि जनवरी के पहले सप्ताह में या 1 जनवरी को भी किसानों के अकाउंट में नए वर्ष का तोहफा मोदी सरकार दे सकती है। तो दोस्तों ये थी पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सातवीं किस्त को लेकर बड़ी अपडेट। अगर आपके अकाउंट में अब तक कितनी किस्तों का पैसा पहुंच चुका है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और आपको कौन सी किस्त नहीं मिली है उसके बारे में अगर आप जानकारी लेना चाहें तो कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको कौन सी किस्त नहीं मिली है, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में बता सकूं कि आप किस तरीके से पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सभी किस्तें एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों जानकारी पसंद आई हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। मिलेंगे इसी प्रकार से एक नई योजना के साथ, नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।
वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले प्राप्त कर पाएं।